हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with engineer Suhail मंजिल तक सफ़र में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बिल्कुल फिट होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC VDO re exam के बारे में। जैसा आप सभी को पता है कि इसकी कोई भी सांस डकार नहीं ली जा रही है और इससे पहले हमने अभी 15 मार्च सुबह 10 बजे ट्विटर पर एक कैंपेन किया था UPSSSC VDO के लिए नहीं, वो कैंपेन हमने किया था UP police radio operator exam date के लिए। तो उसमें जो है बड़े-बड़े यूट्यूबर जो थे हमारे साथ नहीं आए और जैसा बहुत से बच्चों कमेंट कर रहे थे लगातार कि सर UPSSSC VDO के लिए भी सर आप आइए और कोई यूट्यूबर साथ नहीं आ रहा है हमारे, और UPSSSC VDO exam के लिए भी आप जो है आकर बात करिए। तो चलिए साथी, आज हम लोग बात करते हैं UPSSSC VDO re exam के बारे में। और उम्मीद और ज़रूरत लगी ट्विटर कैंपेन की, तो दोस्तों इस पर भी हम लोग ट्विटर कैंपेन जरूर करेंगे। ये परिवार आपके साथ हमेशा है और हमेशा आपके साथ रहेगा। जैसी भी परिस्थितियां हों मैं आपके साथ हमेशा यहाँ पर आपको उपस्थित मिलूंगा। ठीक, तो आज हम लोग जो बात करेंगे वो करेंगे भाई कि बीडीओ की परीक्षा आखिर कब होगी, भर्ती रद्द नहीं होगी। बहुत से बच्चे ये पूछते रहते हैं लगातार कि सर भर्ती क्या रद्द होगी, तो भर्ती रद्द नहीं होगी, ये भ्रम अपने दिल में मत पालो। ठीक है, वैकेंसी कहीं नहीं जा रही है। और बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं कि सर जो नई वैकेंसी आने वाली है आपकी UPSSSC VDO की, क्या वो इसमें अटैच होगी या फिर इसमें जो है मिलकर आएगी? तो पहले ये तो कंप्लीट करा लें, उसके बाद ही तो वो आएगी। ठीक है, पहले यही चीज़ नहीं है तो उसकी बात हम लोग क्यों करें अभी कि इसमें आएगी या नहीं आएगी, और आएगी भी नहीं वो बात। ठीक, क्या ट्विटर कैंपेन करना पड़ेगा? वीडियो के अंत तक दोस्तों आपको सब कुछ क्लियर होगा। और बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे कि वॉच टाइम बढ़ाऊंगा मैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, क्या ट्विटर कैंपेन करना पड़ेगा? हमेशा आपके साथ हूँ। बिग अनाउंसमेंट आपके लिए आज इस वीडियो में है। और कब तक तैयारी करे विद्यार्थी, यही परेशान है। यूट्यूब पर जाके स्टूडेंट जो है वीडियो देखता है किसी की, उसने सर्च करा गूगल पर कि UPSSSC VDO का री एग्जाम कब होगा, अनेकों वीडियो उसमें आ गई। ठीक है, अनेकों वीडियो उसमें आ गई, लगातार लगातार आ रही हैं। अब बच्चा ये परेशान है कि मैं तैयारी आखिर करूं कब तक। 2018 से 2023, 5 साल का अंतर बहुत बड़ा मेरे भाई डिफरेंस अंतर होता है। कब नौकरी लगेगी उसकी, लगते ही क्या रिटायर हो जाएगा मेरा भाई? 5 साल तो हो ही गए। अब मतलब तो यही है ना इसका कि कब आप जॉब देंगे, जॉब लगते ही क्या ऐसे रिटायरमेंट की उम्र में हमें जॉब मिलेगी क्या? यही समझ नहीं आ रहा है स्टूडेंट को कि हम भाई रिटायर हो जाएंगे, कब दोगे नौकरी यार बीडीओ की। तो कितने 5 साल में हमने इंतजार कर लिया। 2018 में आपकी वैकेंसी आई और आज चल रही है आपकी 2023। तो अभी तक तो कोई भी मेरे भाई अपडेट नहीं है, लेकिन हाँ एग्जाम डेट को लेकर एक हल्की अपडेट है मेरे भाई। और वो अपडेट क्या है कि ये आपका जो एग्जाम है ठीक है, वीडियो का, ये आपका मेरे भाई जून और जुलाई की तरफ होने की पूरी संभावना है। जून और जुलाई, ठीक है, जून और जुलाई की तरफ होने की मेरे भाई प्रबल संभावना बनती हुई नजर आ रही है। सचिव जी के यहाँ से ये खबर आ रही है, ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन जून और जुलाई की तरफ ये दोस्तों जो है आपकी परीक्षा बनती हुई नजर आ रही है। अगर आपको थोड़ा भी दोस्तों बिलीव हो अपने इस परिवार पर, इस चैनल पर, अगर आप थोड़ी भी दोस्तों बात मानते हो तो आप मेरी बात मानकर रखिएगा। जून जुलाई की तरफ साथ ही आपके एग्जाम होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बन रहे हैं। और आप अगर तैयारी कर रहे हैं किसी भी एग्जाम की, UPSSSC VDO की, और मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा आपको कि आपको क्या अपने अंदर परिवर्तन करना है। एक वैकेंसी के पीछे कभी पागल नहीं होना है मेरे भाई। एक ड्रीम माना ये आपकी वीडियो जो है, ये आपकी वीडियो, ठीक है, माना ये आपकी क्या है भाई, ड्रीम नौकरी है, ड्रीम मतलब ये आपका सपना है वीडियो का, ठीक है, ये आपकी ड्रीम है, अच्छी बात है। लेकिन इससे जुड़ी हुई और भी दोस्तों वैकेंसीज लगातार आपके पास आ रही हैं। जैसे एसएससी में दोस्तों आपकी वैकेंसी आ रही है सीजीएल की, ठीक है, सीएचएसएल की आ रही है आपकी, और भी दोस्तों स्टोनो वगैरह है, एमटीएस है, ठीक है, और आपका सीपीओ है। तो ये सारी वैकेंसी काई की है, ये सभी वैकेंसी आपकी एसएससी की तरफ से लगातार आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। ये सारी वैकेंसी, इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या बढ़ेगा आपका, सिर्फ और सिर्फ आपकी यहाँ पर इंग्लिश बढ़ेगी, इंग्लिश इंग्लिश सब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ यहाँ से आपका बढ़ेगा। अब बहुत से बच्चों का सपना ही वीडियो का है, तो अच्छी बात है आप वीडियो की तैयारी करें, लेकिन आखिर कब तक तैयारी, आप 2018 से हम लोग तैयारी कर रहे हैं, इसके दरमियान जाने कितनी नौकरी ऐसी आई, जाने कितने बच्चे यहाँ से दोस्तों सिलेक्शन लेकर और पोस्टिंग होकर अपनी सैलरी भी उठा चुके हैं, कम से कम छः छः सात सात आठ आठ साल साल भर की सैलरी उठा चुके हैं। तो वीडियो की तैयारी आप कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, तैयारी आप करते रहें, डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूं मैं। आपका एग्जाम जून और जुलाई में होने की संभावना है, बिल्कुल सच बात है मेरे भाई, ठीक है। लेकिन हम लोग तैयारी जब हम स्टूडेंट लाइफ में होते हैं तो हमें जैसे जैसे हमें मान लो जाना यही है वीडियो पर ही, ठीक है, हमारा टारगेट यही है, हमें वीडियो पर ही जाना है। लेकिन जो भी हमारे आजू बाजू में जो भी वैकेंसी आ रही हैं उनका फॉर्म हमें जरूर फिल करना चाहिए स्टूडेंट लाइफ में, और वो एग्ज़ाम भी दोस्तों हमें देना चाहिए। इससे हमें एक्सपीरियंस होता है। एग्ज़ाम हॉल में जो एग्ज़ाम हॉल में जो बैठने का जो आपको वो होता है ना डर, वो कहीं ना कहीं कम होता है और आपका लेवल भी दोस्तों इंक्रीज होता है। तो एग्ज़ाम हमें ज़रूर देना चाहिए, चाहे आपकी कोई भी एग्ज़ाम हो, ठीक है, आपको एग्ज़ाम देते रहना चाहिए। क्लियर। आपका मान लीजिए आपका यहाँ पर सीएचएसएल में हो गया सिलेक्शन, अरे भाई सीएचएसएल में हो गया, या मान लीजिए आपका एमटीएस में हो गया, ठीक है, इसमें सिलेक्शन हो गया, या फिर आप यहाँ से दोस्तों और भी चीज़ें हैं, जैसे आपका यूपीपीएससी की दोस्तों फॉर्म आया हुआ है, यूपीपीसीएस का, ठीक है, इसमें फिल कर सकते हैं आप।
ठीक, आपका R O A R O का फॉर्म आ रहा है, R O A R O आप इसमें फिल करेंगे, ठीक है। तो इतने ऑप्शन आपके पास रहते हैं, तो इन सभी ऑप्शन को आप लोग लेकर चला करें साथ में अपने एग्जाम में तैयारी के लिए, ठीक है। ये सब बातें हमें याद रखनी चाहिए। क्लियर। भर्ती रद्द नहीं होगी भैया, भूल जाओ, ये भर्ती रद्द नहीं होगी। क्या ट्विटर कैंपेन करना पड़ेगा? अब इसका जवाब आप लोग मुझे कहाँ देंगे? कमेंट बॉक्स में देंगे। अगर आप लोग कहेंगे जी सर वी आर रेडी या हम तैयार हैं, ठीक है, हम तैयार हैं, अगर आप लिखते हैं कमेंट में तो भाई इसके लिए भी सोचेंगे हम ट्विटर कैंपेन के लिए, ठीक है। एक बार कर देंगे कैंपेन। और इसमें दोस्तों क्या है, बड़े यूट्यूबर साथ नहीं आते हैं, तो कुछ यूट्यूबर हैं जिनको मैं मेंशन कर देता हूं, जैसे एट द रेट दोस्तों टॉपर्स 24, ठीक है, टॉपर्स 24 के दोस्तों कौन है आपके? रंजीत सर है, ठीक है, बढ़िया इंसान है और मुझे खास तौर से अच्छे लगते हैं रंजीत सर, जेन्युइन पर्सन मुझे हमेशा पसंद आता है मेरे भाई, ठीक है, सच्चे इंसान आपके कौन है टॉपर्स के? रंजीत सर, और इनको मैंने मेंशन कर दिया है, ठीक है। और भी अगर हम कोई चैनल में और फिलहाल किसी पे इतना मुझे ज़्यादा भरोसा नहीं है कि ट्विटर कैंपेन में वो हमारा साथ दे, लेकिन हाँ इतना मुझे भरोसा है कि टॉपर्स 24 के रंजीत सर जरूर साथ देंगे। और अगर आप रंजीत सर वीडियो देख रहे हैं तो UPSSSC VDO वालों के लिए हम सभी को एक बार खड़ा हो जाना चाहिए, एक बार आवाज़ उठा देनी चाहिए, आंदोलन एक बार बहुत मोहब्बत के साथ कर देना चाहिए, बात अपनी सरकार तक पहुंचा देनी चाहिए, कोई बुराई की बात नहीं है। इन्होंने कहा था कि हमारे पास बजट नहीं है, इन्होंने बजट बताया था कितना लगेगा, 10 करोड़, ठीक है, 10 करोड़ इन्होंने बजट बताया था कि इस एग्जाम को करवाने के लिए लगेगा। भाई पहले जब ये भर्ती आई थी 14 लाख बच्चों ने ये फॉर्म भरा था, ठीक है, उसका दोस्तों एक सौ पिचासी रुपये कुछ एग्जाम की फीस ली होगी आपने, ठीक है, ये कितना बना गुणा करके देखिए कितने जीरो लगेंगे, ठीक है। और ये बजट फिर कहाँ गया, ठीक है, एग्जाम आपने कराया, भर्ती रद्द हुई, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बच्चा इस समय इतना परेशान है कुछ कह नहीं सकता वो, ठीक है। तो बिगेस्ट अनाउंसमेंट आप सभी के लिए यही है कि अगर आप सभी लोग हमारा साथ देने के लिए तैयार हैं तो दोस्तों हम लोग ट्विटर कैंपेन के लिए, ट्विटर कैंपेन करने के लिए आपके साथ तत्पर हमेशा तैयार हैं, ठीक है। आप तैयार तो हम तैयार, आप तैयार नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे किसके लिए, जब आप ही तैयार नहीं हैं, ठीक है। तो कब तक तैयारी करें भाई विद्यार्थी, सबसे बड़ा सवाल यही है। तो उम्मीद है दोस्तों आपका जून और जुलाई, ठीक है, जून और जुलाई की तरफ दोस्तों ये फॉर्म आपके जो है एडमिट कार्ड आने के चांसेस बन रही हैं। और आप अपना सिलेबस को दोस्तों कंप्लीट कर ही लिया होगा, ठीक है। सिलेबस दोस्तों आप अपना कंप्लीट रखेंगे, सिलेबस आप अपना कंप्लीट रखेंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप करते रहेंगे, प्लस दोस्तों एमसीक्यू आप करते रहेंगे, ठीक है, प्लस दोस्तों प्रैक्टिस सेट आप लोग करते रहेंगे, ठीक है।
और आपको जो फोकस करना है वो रीजनिंग पर दोस्तों ज़्यादा फोकस कर लेना है थोड़ा, ठीक है, रीजनिंग पर। और दोस्तों फोकस करना है आपको हिंदी पर, ठीक है। ये दो सब्जेक्ट दोस्तों आपकी नैया पार लगवा सकते हैं। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको करनी है। बाकी ये दोस्तों मैंने क्वेश्चन मार्क यहाँ पर छोड़ दिया है, अब आप बताइएगा कि ट्विटर कैंपेन करना है या नहीं करना है, ठीक है। तो इतनी सब चीज़ें हैं दोस्तों जो मैं आपके साथ डिस्कस करने के लिए आज आया था। और वीडियो मैंने इससे पहले लगभग एक महीना पहले UPSSSC VDO के लिए एक क्लिप और वीडियो बनाई थी। तो आपके लिए हर महीना दोस्तों कुछ ना कुछ मैं लेकर आता रहता हूँ वीडियो के लिए भी, और टीचिंग एग्जाम के लिए दोस्तों हम लोग तैयारी भी करवा रहे हैं। तो बिल्कुल निःशुल्क साथी आपकी क्लासेस चल रही हैं। अगर आप चाहते हैं UPTET SUPERTET की तैयारी करना तो अपने इस परिवार से आप बिल्कुल जुड़ जाइए, बिल्कुल निःशुल्क आपको क्लासेस प्रोवाइड करवाई जा रही हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। और बिग अनाउंसमेंट आपका यही था, आप सोच रहे होंगे कि बिग अनाउंसमेंट का क्या हुआ, तो बिगेस्ट अनाउंसमेंट आप सभी के लिए यही है कि अगर आप तैयार हैं ट्विटर कैंपेन के लिए, मोहब्बत के साथ सरकार से बात करने के लिए, तो मैं भी आपके साथ तैयार हूं। और टॉपर्स 24 के रंजीत सर को भी मैं लेकर आऊँगा, चाहे कैसे भी बात करना पड़े, चाहे मेल करना पड़े, चाहे इंस्टाग्राम पर मैसेज करना पड़े, चाहे फेसबुक पर मैसेज करना पड़े, सर देखें, उम्मीद करूं सर देखें भाई। और आप तक अगर आप भी उन्हें दोस्तों फॉलो करते हो तो इतनी क्लिप आप उनको जरूर पहुंचाएं कि रंजीत सर एक बार सभी लोगों के लिए, सभी बच्चों के लिए, UPSSSC VDO वालों के लिए साथ में हम लोग जरूर आएंगे। और उम्मीद करता हूं कि आप भी साथ जरूर आएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।